कोरोना पॉजिटिव आभुशन कारोबारी मुकेस अगरवाल पर कलेक्टर भरत यादाओ के निदेश पर F.I.R. दर्च की गई है पुलिस ने F.I.R. दर्च करते हुए मुकेस अगरवाल के शोरूम को सील कर दिया है कलेक्टर ने प्रहजवारता में जानकारी देतुए कहा कि संक्रमत व्यक्ति के द्वारा जानकारी छेपाने पर उसके खिलाप F.I.R. दर्च की जाएगी किसी में व्यक्ति की सूशना पर प्रशासन के साथ पुलिस और संपून स्वास्त विवाद ततकाल अपने इस्तर पर कारवाही कर रहा है कि उन्होंने बताया नहीं, उन्होंने चीज़ों को गंभीरता से नहीं लिया, दुकान में बैठे रहे उनके खिलाप F.I.R. भी दर्च हो गई है, उनकी दुकान को भी सील कर दिया गया है, उन पर जुर्माना भी लगाया गया Public Health Safety Act के तहर तीन बहीने की सजा का प्रावदान है, जो की छुपाएगा जानकारी को, या गलत जानकारी देगा, या अफवा फैलाएगा अभी भी लोग अफवा फैलाते हैं, उनको आपके माद्दम से मैं आगा करना चाहता हूँ जैसे एक वीडियो चला, कि एक पेसेंट जो मेडिकल कॉलेज में गए, उनने जगडा किया, जब कि वो यहां का वीडियो नहीं था तो कोई भी कुछ भी वीडियो नहीं चलाएं, सब अपनी जिम्मेदारी को समझें, कुछ भी वीडियो चलाने से रोक थाम नहीं होगी, हम सब को मिलके काम करना पड़ेगा थार्ड स्टेज आई है, सभी जगे आई है, अब इसके परणाम हैं, जो इसकी चनोतियां हैं, बिल्कुल इस्चित तोर पर उनसे हमें लड़ना पड़ेगा और सबको मिलके लड़ना पड़ेगा, सबको अपने-अपने हिस्से का काम करना पड़ेगा, तयार ही हमारी पू में हमने सेक्शन वन एती है जो की सेवन जीरो में एक फाइयार मुझे सग्रवाल के खिलाब दर्श की है मुझे सग्रवाल दुगई गया थे दुगई टिप से लोटे थे जब इनकी स्कीमिंग ही थे उसमय निगेटिव आये गया थे लेकिन कोरोना वायरस का अपना एक टाइम कीरड होता है 14 देज और 28 देज तब अगर उसके सिंटम्स आते हैं तो बागाईदा रॉक्टर से जाकर अपनी जांस करवानी चाहिए स्कीमिंग करवानी चाहिए अपने को करवाना चाहिए लेकिन यह सारी चीजे जो इंसक्शन्स थे स्टेट गवर्मेंट के जो व्हो के जो कलेकर सर के इंसक्शन्स पे उनका उनोंने पालन नहीं किया वो लगादार अपने सुखागन अभूशन की दुकान पे बैखे रहे बहुतसे अलाकि उन्होंने मास्क लगाया रखा लेकिन बहुत से लोग आए जो उनकी दुकान पर ग्रहक के तोऑड पर आएं बफरते वरकर उनकी आँच काम करते हैं उन सभी को ऑनका नहीं जो फूर्ट के चल्ट किया गया है पांच किलोमिटर रेडियस जो क्रोना के संदर में इंस्क्षिन है उसका भी हमने पानन किया है सारी जगह को हमने लॉक्डाउन कल राप से कराना शुरू किया है और मार्निंग में भी आविश्यक वस्तियों को छोड़ किये हर जगह हम लॉक्डाउन कर रहे हैं करोना का जो सबसे बड़ा बचाव है करोना की चक्र को तोड़ना और इस चक्र को हम तभी तोड़ सकते हैं जब हम अपने को घर में सीमित रखने इसी को मद्द्र रखते हुए हमने लॉक्डाउन स्टार्ट किया है जो अगामी 48 आवर्स तक हम रखेंगे और प्रयास करेंगे कि जबलपुर में इसका फैलाव जो है उसको रोका जाए चार से जाए